क्या आपको अपने Credit Card से छोटे छोटे खर्चे करने चाहिए? आपको किस टाइप के खर्चे करने चाहिए अपने Credit Card के, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बहुत लोग क्या करते हैं कि Credit Card से कैशबैक्स अर्न करने के चक्कर में या फिर रिवार्ड पॉइंट्स अर्न करने के चक्कर में खूब खर्चे करते हैं। छोटे मोटे अपने एक्सपेंसेस भी Credit Card से ही करते हैं, लेकिन आप शायद यहाँ मिस कर रहे हैं या आप अपने सिबिल स्कोर को ख़राब कर रहे हैं ज़्यादा खर्चे करके। क्या पूरा कुछ सारा कुछ डिस्कस करने वाला है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आप अपने Credit Card से थर्टी परसेंट से ज़्यादा खर्च करते हैं, जैसा कि रूल है, मैं रूल बता रहा हूँ, वैसे तो मैं अपने Credit Card का सिक्सटी परसेंट यूज करता हूँ Credit Card का, फिर भी मेरा जो है सिबिल स्कोर बढ़ा हुआ है। अगर आप अपने Credit Card का थर्टी परसेंट के ऊपर खर्चे करते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि आपका सिबिल स्कोर ख़राब हो जाएगा, लेकिन मेरे केस में ऐसा कुछ नहीं हुआ। मैं अपने Credit Card का सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट यूज करता हूँ और आप यहाँ पे ग्राफ देख सकते हैं। और जो ग्राफ ये डाउन हुआ है वो इसलिए हुआ है कि मैंने Credit Card दो तीन अप्लाई किया था, जिससे अगर आप बार बार Credit Card अप्लाई करते हैं तो आपका सिबिल स्कोर डाउन हो जाता है। फिर भी आप यहाँ से एक देख सकते हैं, एक पॉइंट के बाद यहाँ से मेरा सिबिल स्कोर बढ़ा है, सितंबर अक्टूबर में वहाँ से मेरा सिबिल स्कोर बढ़ा है। अभी तक मैं Credit Card अप्लाई नहीं किया हूँ, जिसके बाद आप देख सकते हैं मैं Credit Card का सिक्सटी सेवेंटी परसेंट यूज कर रहा हूँ, फिर भी मेरा सिबिल स्कोर बढ़ा, बढ़ा है। तो बहुत लोग क्या करते हैं कि Credit Card से कैशबैक्स या रिवार्ड्स पॉइंट्स अर्न करने के चक्कर में खूब खर्चे करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप मेंटेन नहीं कर पाते हैं अपने खर्चे को या फिर अपने लिमिट में मतलब फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट का रेशियो मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पे आपका सिबिल स्कोर ख़राब होगा। यहाँ पे एक और दिक्कतें आ सकती हैं, आपको इनकम टैक्स के तरफ से नोटिस भी आ सकता है अगर आप ज़्यादा खर्चा कर देते हैं। जैसे कि बहुत लोग क्या करते हैं कि कैशबैक अर्न करने के चक्कर में अपने पड़ोसी या किसी और दूसरे लोगों का जो है खर्चे अपने Credit Card से करते हैं और उनसे पैसे ले लेते हैं और उनके उसके बदले में उनको ये रिवार्ड पॉइंट्स या कुछ कैशबैक मिल जाते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। अगर आप ये चीज़ करते हैं तो करना बंद कर दीजिए, आपका सिविल इफेक्ट होगा, आपको इनकम टैक्स के तरफ से नोटिस भी आ सकता है। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है और आपको Credit Card से उन्हीं ट्रांजैक्शन को करना चाहिए जो मेरे को लगता है कि आपको Credit Card ज़्यादातर ऑनलाइन ही यूज करना चाहिए। ऑफलाइन भी यूज कर सकते हैं, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ऑनलाइन में ऑफर्स वगैरह थोड़ा ज़्यादा रहते हैं। अब बहुत लोग क्या करते हैं, छोटे-छोटे खर्चे अपने Credit Card से करने लगते हैं, जिससे आप अगर अपने Credit Card, जैसे आपका Credit Card का लिमिट एक लाख है और इसका सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट हो जाएगा आपका साठ हज़ार रुपये, तो अगर आप साठ हज़ार के अंदर अपने घर के छोटे-छोटे ट्रांजैक्शन करते हैं तो कोई बात नहीं है, इससे आपको सिबिल पर कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। जैसा कि मेरे साथ होता है, मैं ऐसा ही करता हूँ, ठीक है, आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा करते हैं तो आपका सिबिल इम्पैक्ट होगा। अब लोग पता नहीं लोग क्यों ऐसे बोलते हैं कि आप अपने Credit Card का लिमिट का थर्टी परसेंट यूज कीजिए।
एक लाख के लिमिट में तीस हज़ार रुपये यूज करके लोग मतलब जिसके एक्सपेंसेस ज़्यादा है क्या कर लेंगे भाई। अब जिसका लिमिट चालीस हज़ार या बीस हज़ार है या दस हज़ार है उसका थर्टी परसेंट यूज करके वो क्या कर लेगा। इससे बढ़िया वो तो डेबिट कार्ड से ही खर्चा कर ले। Credit Card लेने के फ़ायदा क्या है, Credit Card लो, उसके बाद एनुअल चार्ज पे करो और उसके बाद आप उसके थर्टी परसेंट यूज कीजिए, नहीं तो आपका सिबिल स्कोर ख़राब हो गया। इससे अच्छा Credit Card लो ही मत। तो मेरे को लगता है, मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपके साथ भी हो, लेकिन मेरे केस में यही होता है कि मैं अपने Credit Card का सिक्सटी परसेंट यूज करता हूँ। और आप यहाँ पे देख सकते हैं सिबिल और एक्सपीरियन स्कोर दोनों देख सकते हैं। बीच में मेरा एक दो, दो Credit Card Apply किया था, अमेजोन पे Credit Card, उसके बाद ये वन कार्ड अप्लाई किया था, जिसके चलते जब आप Credit Card Apply करते हो तो आपका सिबिल जब इंक्वायरी में जाता है तो आपका डाउन हो जाता है। तो उसके चलते मेरा सिबिल स्कोर सेवन सेवन वन आ गया था। लेकिन फिर सितंबर अक्टूबर दो महीना मैंने अपने Credit Card से केवल ट्रांजैक्शन किया, कोई न्यू Credit Card Apply नहीं किया, तो मेरा अभी आप सिबिल स्कोर देख सकते हैं। तो I hope guys कि आपको ये वीडियो नॉलेजफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।